Hello students, welcome to the Solitude Education. तो इस टॉपिक में बच्चे हम बात करने वाले हैं लास्ट ट्वेंटी डेज की, ठीक है। लास्ट बीस दिन में हमें आखिरकार क्या करना है SSC JE Mains के लिए, ठीक है। अभी रिसेंटली आप लोगों ने देखा होगा कि एसएससी ने मार्क्स भी रिलीज किए हैं कि प्री में किसके कितने मार्क्स आए हैं। ऑब्वियसली नॉर्मलाइज हुआ है मार्क्स, जैसा हमने बताया था वैसा ही अप्रोक्सीमेटली उतना ही नॉर्मलाइज हुआ है लगभग। जैसे कि आपको मैंने बताया था कि जो 15 की जो थर्ड शिफ्ट है, जो इवनिंग शिफ्ट थी 15 का, उसमें सबसे ज़्यादा नॉर्मलाइज हुआ है और I think 11-12 number उसमें नॉर्मलाइज हुआ है। कुछ के ज़्यादा भी हुए डिपेंडिंग ऑन द मार्क्स, ठीक है। 15 की मॉर्निंग शिफ्ट में थोड़े कम हो गए मार्क्स। जनरली एसएससी ऐसा नहीं करता है कि किसी शिफ्ट के मार्क्स कम करता है, ठीक है। आ, लेकिन इस बार किए हैं, कोई इशू नहीं है उससे, कोई नहीं, उतना ही पेपर मेरा ईजी था। आखिरकार आप सबको अपने मार्क्स अब पता है कि किसके कितने मार्क्स हैं, ठीक है। तो जिसके जितने मार्क्स हैं वो सब छोड़ दीजिए, ठीक है, कितने थे नहीं थे। अब 26 फरवरी को आपका मेंस का एग्जाम आ रहा है, उस पर ध्यान दीजिए, ठीक है। तो बच्चे अगर मैं हम बात करें कि लास्ट ट्वेंटी डेज, ठीक है, एक मोटा मोटा हमारे पास जो बचे हैं वो लास्ट बीस दिन बचे हैं, ठीक है, ट्वेंटी डेज बचे हैं हमारे पास। और इन ट्वेंटी डेज में क्या करना है क्या नहीं करना है वो सब हम चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। लास्ट ट्वेंटी डेज में हमें क्या करना है, ठीक है। अभी सबको आइडिया है कि मेरे कितने मार्क्स आ रहे हैं प्री में, सबको आइडिया है, ठीक है, सबको आइडिया कि सबको एग्जैक्ट अपने मार्क्स पता भी चल गए। अब उसमें से कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो बिल्कुल जस्ट कट ऑफ क्लियर किए हैं, ठीक है। मान लीजिए मैं कोई भी एग्जांपल ले लूँ, अगर ओबीसी का है उसका जस्ट कट ऑफ एक सौ आठ नंबर है आए हैं तो उसका जस्ट कट ऑफ क्रॉस ही हुआ है, ठीक है। तो कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका जस्ट कट ऑफ ही क्लियर हुआ है और उनके मन में एक सबसे बड़ा डाउट रहता है क्या हम फाइनली उतने मार्क्स पे पहुंच पाएंगे। सबसे बड़ा सवाल रहता है कि लास्ट क्या हम उतने मार्क्स पे पहुंच पाएंगे, ठीक है, क्या हमारा फाइनल सिलेक्शन हो पाएगा। तो डेफिनेटली मैं बहुत ऐसे बच्चों को जानता हूं जिनका प्री जस्ट क्लियर था और लास्ट में उन्होंने मेंस में इतना अच्छा किया था कि उनका फाइनल सिलेक्शन हो गया, इवन उन्हें सबसे बेस्ट डिपार्टमेंट भी मिल गया सीपीडब्ल्यूडी, ठीक है। तो ऐसा कोई इशू नहीं है, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आप ये बोलते रहें कि आ, मेरे प्री जस्ट क्लियर है, क्या मुझे आगे फर्दर प्रिपेयर करना चाहिए। बिल्कुल करना चाहिए। कुछ के मन में ये भी डाउट आएगा कि 20 दिन बचे हैं मेरे पास, इस 20 दिन में क्या हम सिलेक्शन ले पाएंगे। अगर आपने अभी भी तैयारी नहीं की है ना, और आप इन 20 डेज़ के अंदर भी तैयारी करके अपना सिलेक्शन ले सकते हो, ठीक है। उसका बेस्ट सीधा सा एक मैं तरीका बताता हूँ। अगर आपने बच्चे तैयारी नहीं की ना अब तक, अब तक कुछ नहीं पढ़ा है, आपने सोच रहे हैं सर मेरा जस्ट क्वालिफाई है, तो आप एसएससी के पीवाईक्यू लगा के चले जाओ, जस्ट इतना मेरे कहने से कर लो, आपका सिलेक्शन तब भी हो जाएगा, ठीक है। कोई रॉकेट साइंस नहीं आता एसएससी मेंस के पेपर में कि भाई उसने काफ़ी मेंस का पेपर बहुत ज़्यादा रॉकेट साइंस आपसे पूछता है। सिंपल क्वेश्चन होते हैं, रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं जो प्रीवियस ईयर में आते हैं, वही रिपीटेड क्वेश्चन अगेन वो एग्जाम में पूछता है, ठीक है। इजी क्वेश्चंस मिलेंगे, तो डेफिनेटली ये तो बिल्कुल सोचना ही नहीं है हमें कि वो आपसे बोलने लगे कि सर ये तो मेरे को नहीं आता, ये भी मेरे को नहीं आ रहा है, तो डेफिनेटली ये चीज़ अपने दिमाग से निकाल दीजिए, ठीक है। अभी भी सिलेक्शन हो सकता है। कुछ बच्चों के नॉर्मली डाउट क्या है, नॉर्मली डाउट ऑफ कुछ बच्चों के बच्चे ये हैं कि सर हमें हमारी तैयारी तो हो गई है, लेकिन हमें अभी भी ये लग रहा है कि मन में ये फील आता है कि हमारी कुछ तैयारी नहीं है। आप एग्ज़ाम सेंटर में जब घुसोगे ना और एग्ज़ाम में केवल दो मिनट या एक मिनट बचेगा, तब भी आपको ऐसा ही लगता रहेगा कि मेरी तो तैयारी कुछ नहीं है। ये सबको लगता है, ये ऐसा नहीं ये आपके साथ हो रहा है, ये सबके साथ होता है। एक्स वाई जेड कोई भी हो, ये सबके साथ होगा, सबको लगता रहता है कि मेरी तो कुछ तैयारी नहीं है, लेकिन एक्चुअली में ऐसा नहीं होता। एक्चुअली में आपकी तैयारी है और आप अच्छा परफॉर्म करने वाले हो एग्जाम में, ठीक है। और डाउट क्या है, और डाउट ये भी है कि सर मैं वो मुझे वो कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, मैंने पी वाई क्यू लगा लिए एस एस सी के, मैंने इंजीनियरिंग सर्विस के क्वेश्चन भी कर लिए, जो एक्स्ट्रा टॉपिक आपने बताए थे वो भी मैंने कर लिए, लेकिन अभी भी वो कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं हो रहा है, मुझे वो कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है कि मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं। तो उसके लिए बेस्ट है आपको आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लो, ठीक है। अब टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन करते हैं कुछ बच्चे तो उसमें बोलते हैं कि सर मार्क्स ही नहीं आए हमारे, तो मैं तो डिसमोटिवेट फील कर रहा हूँ, मेरी तो तैयारी इतनी अच्छी थी, मेरे मार्क्स ही नहीं आए। तो उसके लिए क्या सोल्यूशन है? उसके लिए ये सोल्यूशन है कि फिर आप टेस्ट ही मत दो, ठीक है। उसके लिए फिर आप टेस्ट ही मत दीजिए। क्यों? उसके दो रीजन हो सकते हैं, या तो आप प्रेशर में उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए, दूसरा दूसरा ये रीजन हो सकता है कि जो टेस्ट सीरीज आपने दी थी वो एग्जैक्ट पैटर्न पे नहीं थी जो एसएससी पूछता है, ठीक है। मार्केट में आपको बहुत सारी टेस्ट सीरीज मिलेंगी ऑब्वियसली, लेकिन जो अगर जेन्युइन टेस्ट सीरीज की बात करूं मैं, जेन्युइन का मतलब ये है कि एग्जैक्ट पैटर्न पे जो टेस्ट सीरीज है, जो बिल्कुल एग्जैक्ट पैटर्न मतलब आ, जिस वे में क्वेश्चन एसएससी पूछता है, क्या उस पैटर्न पे मेरी टेस्ट सीरीज है, ठीक है। अगर मैं आपसे टेस्ट सीरीज में पूछ ले स्ट्रक्चर एनालिसिस में मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन से क्वेश्चन करके दिखाओ, क्या आप करोगे? मैं आपसे पूछने लगूँ पाइल फाउंडेशन का क्वेश्चन दिखाओ, डेफिनेटली नहीं आना है, वो नहीं आने क्वेश्चन। तो मुझे ये भी पता होना चाहिए कि, कि मेरे टेस्ट सीरीज के अंदर जो क्वेश्चंस आ रहे हैं क्या वो एग्जैक्ट एसएससी के पैटर्न पे हैं, अगर नहीं है तो डेफिनेटली लीव that, ठीक है। उसका एक बेस्ट सोल्यूशन मैंने ये भी बताया था कि आप 2016 से 2020 तक के जो एसएससी मेंस के पेपर है ना, उनको बैठ के लगा लो। उसमें फिर भी बच्चों के फिर डाउट आते हैं, सर ये क्वेश्चन तो हमने किए हुए हैं, हम क्यों लगाए बार बार। उससे आपकी प्रैक्टिस होगी लिखने की। आप एग्जैक्ट एक बार लिख के तो देखो थ्योरी को। आप बोलते हो मान लिया मैंने एग्जाम्पल लिया, थ्योरी है जैसे स्लम टेस्ट, मेरे को पता है, आपसे कोई पूछने लगे स्लम टेस्ट क्या है, आप दो मिनट में उसको बता दोगे सर ये ये कौन होता है, ये साइज होता है, ऐसे ऐसे करते हैं। आप उस चीज़ को लिख के देखो ना दो मिनट, आप एक पेज लिख के देखो, आप दो पेज लिख के देखो, आप नहीं लिख पाओगे। यही चीज़ की प्रैक्टिस आपको लिख के लेके आनी है अपने अंदर, ठीक है। आपसे पूछने लगे कि मुझे ठीक है भाई आ, मुझे प्लेट लोड टेस्ट के बारे में लिखो, बनाओ, बस लिख के दिखाओ, आप बता दोगे प्लेट लोड टेस्ट के बारे में मुझे कि सर ऐसे ऐसे होता है, ये ये करते हैं, लेकिन आप एक्चुअल में उसको पेपर पे कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हो वो डिपेंड करेगा। आपको क्या आता है क्या नहीं आता उससे कोई मैटर नहीं है। तो मैं कह रहा हूँ ये चीज़ लिखनी सीखो, ठीक है। तो ये कुछ जनरल डाउट्स थे बच्चों के जो बच्चे पूछ रहे हैं डाउट। दूसरा, अब मुद्दे की बात करते हैं। मुद्दे की बात है ये ट्वेंटी डेज, कि इन ट्वेंटी डेज में क्या नहीं करना है और क्या करना है। सबसे पहला बात, मैं एक और बात हमेशा से बोलता हूँ थ्योरी को, ठीक है, इस पोर्शन को नेग्लेक्ट नहीं करना है, ठीक है। अब बच्चे वो वक्त आ गया है मेरा कि मुझे इसको इंपॉर्टेंस देनी है थ्योरी को, मुझे रेगुलर बेसिस पे थ्योरी पढ़नी है। अब वो टाइम आ चुका है, मेरे पास ट्वेंटी डेज हैं अप्रोक्सीमेटली और मुझे अब थ्योरी पढ़नी पड़ेगी। और भाई टाइम देना स्टार्ट कीजिए, ठीक है। इस वाले पोर्शन को आप टाइम दीजिए थ्योरी को, स्पेशली बिल्डिंग मटेरियल जो आया है प्रीवियस ईयर वही पढ़ लो और उसको लिख लिख के प्रैक्टिस करने की कोशिश कीजिए। अब ये टाइम आ गया कि आप थ्योरी पढ़ें, ठीक है। दूसरा बात, अगर आपका सिलेबस कंप्लीट है, आप सब कुछ चीज़ें कंप्लीट कर चुके हो, सब कुछ चीज़ें कंप्लीट कर चुके हो, आपने बार बार चीज़ें अपनी रिपीट कर ली हैं और आपके पास ट्वेंटी डेज हैं और आप उसको एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं, तो आप टेस्ट दे सकते हैं। मेरे मानना यह है कि आप टेस्ट दे सकते हैं, लेकिन आप बोलोगे सर टेस्ट किसके दें, तो वो आप अपने से देख लीजिए आपको टेस्ट कहाँ देना है। अगर आपकी कंप्लीट तैयारी हो चुकी है, टेस्ट जेन्युइन टेस्ट देना किसी का, फर्जी टेस्ट मत देना। मार्केट में बहुत सारे लोग टेस्ट सीरीज दे भी रहे हैं फर्जी, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं बनता है। आप दीजिए, कहीं पे दीजिए, लेकिन आपको लगना चाहिए अंदर से कि हाँ ये टेस्ट सीरीज जेन्युइन थी। अपने फ्रेंड सर्कल में पूछ के दे सकते हैं, या आपके फ्रेंड ने किसी ने टेस्ट दिया हो, ठीक है। आपने में तो एक और मैं बेस्ट सोल्यूशन बता देता हूँ, आप अपने किसी भी फ्रेंड से टेस्ट, बहुत लोगों ने अपने टेस्ट सीरीज ज्वाइन की होगी कहीं ना कहीं पे, आपके फ्रेंड सर्कल में जिन्होंने भी टेस्ट सीरीज ली है, आप उनसे टेस्ट पेपर ले लीजिए और आप बैठ के सॉल्व कीजिए, ईमानदारी से कीजिए दो घंटे में। आप देखिए आप कितना कर पाते हैं। उसी कॉपी को जो आप लिख रहे हैं अपने फ्रेंड सर्कल में चेक करवाइए अपने अच्छे दोस्त से, वो बताएगा कि आपको कितने मार्क्स आ रहे हैं, कितने मार्क्स नहीं आ रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी बच्चे आपको करनी है, ये चीज़ आपको करनी ही पड़ेगी, ठीक है। थ्योरी पे मैंने बड़ी इंपॉर्टेंस दी है, उसके बाद मैंने टेस्ट पे मैंने इंपॉर्टेंस दी है कि टेस्ट भी देने हैं आपको, थ्योरी पढ़नी है, टेस्ट देने हैं। उसके अलावा और क्या करें सर, अब आगे और क्या कर सकते हैं? और ये कर सकते हैं, जैसे कुछ एडिशनल टॉपिक्स मैंने आपसे डिस्कस किए थे। अगर आपने मेरी लास्ट वीडियोस देखी हो तो बच्चे मैंने उसमें कुछ एडिशनल टॉपिक्स का जिक्र किया था, एडिशनल टॉपिक्स। लेकिन ये एडिशनल टॉपिक्स किनको करने हैं? ये एडिशनल टॉपिक उन्हीं बच्चों को करने हैं जिनका सब कुछ कंप्लीट हो चुका है, जो सब कुछ बिल्कुल मैच्योर लेवल पे बैठे हैं, जिनकी तैयारी कंप्लीट है, अब उन्हें कुछ नहीं करना। वो सिर्फ बोल रहे हैं कि सर मेरे पास टाइम बहुत है लेकिन मेरा टाइम नहीं कट रहा है, ठीक है, तो उनका, उनके लिए, उनके लिए एडिशनल टॉपिक, जैसे मैंने कुछ एडिशनल टॉपिक की बात की थी सॉइल के अंदर मैंने बात की थी बीस से, ठीक है, मैंने कुछ रेलवे के कुछ टॉपिक्स आपको बताए थे, कुछ एडिशनल टॉपिक मैंने आरसीसी का कुछ एडिशनल टॉपिक्स का डिस्कशन किया था, तो वो लगा लीजिए अगर आपके पास टाइम है तो। टाइम नहीं है तो बिल्कुल मत छेड़िए, कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि करना है, ठीक है। और क्या कर सकते हैं, और सबसे बड़ी बात कि तैयारी नहीं छोड़नी है। लास्ट ट्वेंटी डेज जो टाइम अब बचा है इसी को यूटिलाइज करना है। आपने क्या पढ़ा पहले नहीं पढ़ा वो डिपेंड नहीं करेगा, इन ट्वेंटी डेज़ के अंदर आप कैसे अपने आप को मैनेज करते हैं वो डिपेंड करेगा, ठीक है। आपको लास्ट दिन तक तैयारी छोड़नी नहीं है, कंटिन्यूस एफर्ट करते रहना है, कंटिन्यूसली आपको पढ़ाई करते रहना पड़ेगा। थ्योरी अगर कुछ नहीं हो रहा है, सब कुछ कंप्लीट है, तो थ्योरी पढ़िए आराम से, फ्री रिलैक्स होकर थ्योरी पढ़िए, थ्योरी को लिख लिख के प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। और इधर उधर से टेस्ट पेपर मंगा लीजिए, टेस्ट पेपर सोल्व कर लीजिए बैठ के, अगर टाइम नहीं कट रहा है तो एडिशनल टॉपिक्स कुछ कवर कर लीजिए, ठीक है। या फिर कुछ वीक डोमेन है, अगर आपको लगता है कि कुछ मेरा पोर्शन, मेरा कुछ पोर्शन वीक है, ठीक है, अगर मेरा कुछ पोर्शन वीक है तो इस पोर्शन पे ध्यान दीजिए, ठीक है। वीक पोर्शन कहाँ पे हो सकता है या कहाँ पे कुछ हो सकता है, जैसे Hydraulic Machine है, Hydraulic Machine के क्वेश्चन कर लीजिए। वैसे मुझे पता है कि कुछ बच्चे होते हैं जो मशीन मशीन पर उतना इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं। सबसे मैं कहता हूँ कि ये जो पोर्शन है लाइक Hydraulic Machine, ठीक है, इस टॉपिक के बच्चे अगर मैं बात करूँ ना, आप इसके सारे क्वेश्चन लगा लीजिए सेंट्रीफ्यूगल पंप तक, ठीक है। कुछ बच्चे होंगे जिन्होंने पेल्टन करके छोड़ दिया होगा, ठीक है, कि पेल्टन से क्वेश्चन आ गया, ठीक है, आगे मैं नहीं लगा रहा हूँ। अगर टाइम है तो कुछ यूटिलाइज करो यार, सेंट्रीफ्यूगल पंप के क्वेश्चन लगाओ अच्छे अच्छे, ठीक है। यही एक ऐसा क्वेश्चन होगा जो आपकी डिफरेंस को तय करेगा, जो आपकी रैंक डिसाइडर, ये टॉपिक रैंक डिसाइडर होते हैं, आपकी रैंक को डिसाइड करेंगे मशीन, ठीक है। आपकी रैंक कितनी है उसको डिसाइड करने वाला है ये Hydraulic Machine, ठीक है। बात समझ में आई आपको? बात समझ में आ गई? ये आपकी बच्चे रैंक डिसाइड करेगा। इसलिए मैं कहता हूँ अगर टाइम है, एक्स्ट्रा टाइम है, डिवोट करो यार, क्वेश्चन लगाओ, क्यों पेल्टन पे छोड़ रहे हो उसको, ठीक है। आप सेंट्रीफ्यूगल पंप तक लगाओ, अच्छे अच्छे क्वेश्चन लगाओ इंजीनियरिंग सर्विस वाले, ठीक है। उसके अलावा सॉइल तो, और सॉइल तो सभी लोग कर लेते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो ध्यान रखें। और एक और सबसे इंपॉर्टेंट बात, नेगेटिविटी से दूर रहना। नेगेटिविटी मतलब नेगेटिव लोगों से दूर रहना है। कुछ बच्चे मिलेंगे आपको आपके फ्रेंड सर्कल में, आपके जोन में, नहीं यार मेरा भी कुछ नहीं हो रहा है, तेरा भी कुछ नहीं हो रहा है, वहाँ मत कर, नहीं होना कुछ, तो ऐसे लोगों से दूर रहना है, ठीक है।
एक और बात जो आज के टाइम में <laughs> काफ़ी बच्चे मेरे से पूछते भी हैं कि सर कितने मार्क्स पे सीपीडब्ल्यू नहीं मिलेगा, सर मुझे, मैं बस इतनी तैयारी कर लूँ क्या मुझे सेंट्रल वाटर कमीशन मिल जाए, सर बीआरओ के लिए आप बता दीजिए कितने नंबर लाने पड़ेंगे। तो मार्क्स का डिस्कशन नहीं करना है किसी को, सोचना ही नहीं है मार्क्स के बारे में, सोचना नहीं है किसी को, ठीक है। सोचना बंद कर दो मार्क्स के बारे में। आप डिसाइड नहीं करेंगे आपके मार्क्स, आपके मार्क्स कौन डिसाइड करेगा बच्चे, आपके मार्क्स डिसाइड करेगा आपका पेपर, एग्जामिनर, ठीक है। ये छोड़ दो कि कौन सा डिपार्टमेंट मेरे को मिल रहा है, ठीक है। आपको डिपार्टमेंट की बात नहीं करनी है, मेरे को कौन सा डिपार्टमेंट मिलना नहीं करनी बात। आपका दो काम थे, पहला, पहला काम था आपका प्री एग्जाम देना, जो कि आप कर चुके हो, आपको आपके मार्क्स पता है। दूसरा काम क्या है आपका, दूसरा काम है बच्चे मेंस देना, ठीक है। आप मेंस दीजिए, अच्छे से दीजिए, आपके कितने मार्क्स मिलेंगे नहीं मिलेंगे उसकी आपको टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। आपको कौन सा डिपार्टमेंट मिलेगा नहीं मिलेगा ना ही उसको आपको टेंशन लेनी है। आपका सिंगल फोकस होना चाहिए कि आपको मेंस देना है। आपने मेंस दे लिया, प्री आप दे चुके हैं, जितना अच्छे मार्क्स आएंगे आपको अच्छा डिपार्टमेंट मिल जाएगा उस हिसाब से, ठीक है। अब आप अपने दिमाग में पहले ही सोच के बैठे हुए सर बी आर मिल जाए बस बहुत है, बाकी तो देख लेंगे, जो मिल जाए एटलीस्ट एक, ठीक है। तो वो बिल्कुल नहीं सोचना है, ऐसी चीज़ें दिमाग में नहीं लानी है, बिल्कुल भी ऐसी चीज़ों को दिमाग में बिल्कुल नहीं लेके आना कि यार सर मैं बी आर ओ दिला, बस बी आर ओ मिल जाए किसी तरह से। नहीं, आपका काम है पेपर देना, मार्क्स क्या आएंगे नहीं आएंगे, क्या कट ऑफ रहेगी, उसके बारे में बिल्कुल नहीं सोचना है, ठीक है। तो ये चीज़ें जो मैंने आज बताई हैं, जो ट्वेंटी डेज बचे हैं आपके पास, इनको यूटिलाइज करना है, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें आपने देख ली। अब हम आगे ट्वेंटी डेज़ के अंदर मैं कुछ कॉपियाज, कॉपीज़ आपको दिखाऊंगा। कॉपीज़ मतलब प्रीवियस ईयर में जो कॉपीज़ जो बच्चों ने दी हैं, जिनके सिलेक्शन हुए हैं, ठीक है, उनके बारे में कॉपी दिखाऊंगा आपको, ठीक है। मैं पूरी कॉपी का एनालिसिस करूंगा कि इस कॉपी में इतने मार्क्स आए थे, इन्होंने क्या चीज़ अच्छी की जो आप कर सकते हो एग्जाम में, वो सारी चीज़ें मैं दिखाने वाला हूँ। अब आप नेक्स्ट ट्वेंटी डेज़ के बाद, दस तारीख के बाद मैं आपको सारी चीज़ें, कुछ कॉपियाँ मैं दिखाऊंगा आपको, और वही कॉपियाँ मैं, मैं दिखा दूंगा कि आपको ये मिस्टेक नहीं करनी है, आपको ये चीज़ करनी थी, आपको यहाँ पे ये चीज़ नहीं करनी, वो सारी चीज़ें मैं दिखाऊंगा, ठीक है। वो सारी चीज़ें हम आपसे डिस्कस भी करेंगे कि आपको मेंस में क्या गलती नहीं करनी है। कुछ की तैयारी बड़ी अच्छी थी लेकिन परफॉर्म नहीं कर पाए, कॉपी में प्रेजेंटेशन उतना अच्छा नहीं था, मार्क्स नहीं मिले, सिलेक्शन नहीं हुआ, तो वो सारी चीज़ें मैं आपसे डिस्कस करूँगा, ठीक है। वो सारी की सारी चीज़ें मैं आपसे डिस्कस करूँगा। तो इसी ट्वेंटी डेज़ में ये चीज़ें जो मैंने ऑलरेडी डिस्कस की हैं, ये ध्यान रखनी। बाकी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है टेलीग्राम का, ज्वाइन कर लो फटाफट, अपडेट मिलती रहेगी।
एप्लीकेशन का भी लिंक दे रखा है, आप डाउनलोड कर लो, ठीक है। वहाँ पे काफ़ी अच्छी चीज़ें मिल जाएंगी एप्लीकेशन पे आपको। बाकी तो आप जुड़े ही हैं, मेरा नंबर सबके पास है, यू कैन कॉन्टैक्ट मी। अगर नहीं है तो फिर भी ये मेरा नंबर है बच्चे, आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो, you can contact me seven zero four two two seven double six five eight, ठीक है। बाई चांस अगर फ़ोन ना उठाऊं तो यू कैन व्हाट्सअप में, आप मेरे को व्हाट्सअप पे मैसेज ड्रॉप कर दीजिएगा और अपनी क्वेरी भेज दीजिएगा, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, क्योंकि कॉल्स बहुत ज़्यादा आते हैं, कभी-कभी पॉसिबल नहीं हो पाता कॉल को पिक कर पाना, तो you can directly message me on WhatsApp. आप मेरे को व्हाट्सअप पे मैसेज डाल दीजिए, मैं फ्री होते ही आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा। ऐसा नहीं होगा कि मैं आपको रिप्लाई ना दूँ, ठीक है। बाकी टेलीग्राम का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डलवा दिया है और पिन भी कर दिया है, you can join definitely. Application का लिंक भी मैंने दे दिया है, आप कर सकते हैं, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद आप लोगों का, ओके।